दोस्तों, स्वराज सात सौ चवालीस F four wheel drive के बाद हमारे बहुत सारे किसानों की डिमांड आ रही थी कि सर आप स्वराज सात सौ चवालीस X T four wheel drive का रिव्यू कब लेके आ रहे हैं? तो उन सभी किसान भाइयों के लिए पेश कर रहे हैं दोस्तों आज हम स्वराज सात सौ चवालीस X T four wheel drive यानी कि बावन हॉर्स पावर के दिग्गज ट्रैक्टर का दिग्गज फुल रिव्यू वीडियो। तो दोस्तों, इस ट्रैक्टर में हुए हैं कई सारे कंपनी ने किए हुए हैं मॉडिफिकेशन, जिसके बारे में देंगे आज हम आपको संपूर्ण और विस्तृत जानकारी। इसलिए यदि आप आए हैं चैनल पर पहली बार तो कर दें वीडियो को लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों इसकी फ्रंट में फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट से। तो दोस्तों, फ्रंट में जो फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट है, आप कुछ अलग तरीके की front four wheel drive shaft देख रहे होंगे। वो क्या दोस्तों, यहाँ से आप उस बात का अंदाजा लगा सकते हैं, इस ट्रैक्टर में पहले जो फ्रंट में फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट आती थी, यहाँ पर ये पेंडल जो है नहीं लगा होता था, ठीक है। इसमें ये पेंडल कंपनी ने 2024 मॉडल के अंदर एड ऑन किया हुआ है। क्या होता था दोस्तों, इस ट्रैक्टर को जो है यहाँ पर यदि हम बात करें तो इस झूला बीम जो है इसको बोला जाता है, इस तरह की बीम को झूला बीम बोला जाता था। पहले क्या होता था दोस्तों, मॉडल के अंदर जो चवालीस एफ ई था उसमें पाँच दस साल में क्या होता था, जो पावर स्टीयरिंग के अंदर जो स्पेंडल वगैरह होते हैं फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट में, वो स्पेंडल वगैरह घिस जाते थे तो किसान को थोड़ा सा खर्च आ जाता था। लेकिन उसी को देखते हुए कंपनी ने जो है यहाँ पर एक्स्ट्रा पेंडल लगा दिया है, जिसको झूला बीम बोला जाता है। इससे दोस्तों वो जो समस्या थी टोटल खत्म हो चुकी है। सबसे अच्छी बात तो ये रही पहले 2024 मॉडल में हुए नए बदलाव की। और फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट के लिए तो भाई स्वराज का ट्रैक्टर जो है जाना ही जाता है कि किस तरीके से जो है लाइफ रहती है। तो यहाँ पर जो है आपको हैवी ड्यूटी नॉन क्रॉस वाली purlin special four wheel drive shaft देखने के लिए मिल जाती है, जो कि भाई साहब हर तरह के कामकाज को करने के लिए जानी जाती है। अब बात आ जाती है दोस्तों इस ट्रैक्टर में हुए दूसरे और बड़े बदलाव की, वो है भाई साहब यहाँ पर स्वराज सात सौ चवालीस एक्सटी मॉडल के अंदर जो रेडिएटर है इसके भी साइज को कंपनी ने बड़ा किया हुआ है, जिससे ट्रैक्टर का इंजन बेस्ट और लंबे समय तक एक अच्छा कूलेंट सिस्टम जनरेट करके हमारे किसान भाई को दे सके। साथ ही साथ यहाँ पर यदि हम बात करें दोस्तों, एक जैसे कि आप देख रहे हैं इस ट्रैक्टर में जो है single acting hydraulic power steering ही लगी हुई है, लेकिन कंपनी ने जो है यहाँ पर भाई साहब आपको सेपरेट ऑयल टैंक दे दिया है पावर स्टीयरिंग के अंदर, जिससे जो रबड़ वगैरह जो बुशेस हैं उसके अंदर स्मूथनेस हमेशा बनी रहती है और लंबे समय तक जो है पावर स्टीयरिंग के अंदर जो है काम नहीं आता। इससे लाइफ वगैरह जो है आपको लॉन्ग देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है भाई साहब बॉश कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप लगा है, तो माइलेज की समस्या तो है ही नहीं। मतलब अब कंपनी जो है इस ट्रैक्टर के अंदर दावा करती है कि ये जो ट्रैक्टर है रोटर वेटर के ऊपर चार से पाँच लीटर से ज़्यादा घंटे में फ्यूल कंजप्शन नहीं करने वाला। तो यहाँ पर जो इंजन आपको मिलेगा दोस्तों इस ट्रैक्टर में पूरे चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी, तीन cylinder, four stroke, direct injection, naturally aspirated, पचास एच पी रजिस्ट्रेशन के साथ में बावन हॉर्स पावर इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि लगभग लगभग यदि हम बात करें तो 217 एन एम का तगड़ा टॉर्क जनरेट करके देने वाला है।
साथ ही साथ इस ट्रैक्टर के अंदर जो आपको एयर क्लीनर है, वही एयर क्लीनर देखने के लिए मिलेगा। थ्री स्टेज ऑयल बात प्री टाइप। लेकिन भाई साहब ये एयर क्लीनर काफ़ी अच्छा भी माना जाता है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज में सबसे पहले कोई एयर क्लीनर इंट्रोड्यूस हुआ है हम युवा किसानों के बीच में, तो वो है भाई साहब three stage oil bath pre type, जो कि भाई साहब मेंटेनेंस फ्री और लंबे समय तक चलने के लिए जाना जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है दोस्तों टायर वगैरह की यदि हम बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है भाई साहब आपको सी एट का टायर देखने के लिए मिलेगा और अगला टायर जो कंपनी ने लगाया हुआ है नौ पचास बाय बीस का जो है कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर टायर लगाया हुआ है। तो भाई साहब परफॉर्मेंस वगैरह और जो पर्लिंग वगैरह है वो बेस्ट तरीके से आपको परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाएगी। सी एट का पिछले टायर की यदि हम बात करें तो चौदह नौ अट्ठाईस का टायर कंपनी ने इस ट्रैक्टर के अंदर लगा के दिया हुआ है। और भाई साहब अब कंपनी जो है इस ट्रैक्टर के अंदर दावा करती है असली साइड शिफ्ट गियर बॉक्स का, उसके बारे भी में हम आपको जानकारी देते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं इस ट्रैक्टर में प्लेटफॉर्म में। उससे पहले बात कर लें दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो पंप लगे हुए हैं, यानी कि जो हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर जो ऑयल की सप्लाई है वो अब आपको लगभग लगभग 35 लीटर तक की देखने के लिए मिलेगी, जिससे हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर जो परफॉर्मेंस है अब आपको और भी अच्छी और बेहतर देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि कंपनी ने इस ट्रैक्टर की लिफ्ट के ऊपर भी काम किया है और दो सत्रह सौ किलोग्राम से दो हज़ार किलोग्राम की की है। साथ ही साथ यहाँ पर 12 वोल्ट दो किलोवाट की सेल्फ स्टार्टर मोटर और यहाँ पर हाइड्रोलिक ऑयल फिल्टर देखने के लिए मिल जाता है। साइलेंसर वाइज भी यदि हम बात करें तो कंपनी ने जो है साइलेंसर के ऊपर एक्स्ट्रा काउल लगा दिया है, जिससे गर्म होने पर भी इस ट्रैक्टर के साइलेंसर से जो हाथ जलने का खतरा रहता था वो ख़त्म हो चुका है। साथ ही ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह की यदि हम बात करें तो लगभग लगभग 430 एम mm का सबसे ज़्यादा 50 एचपी श्रेणी का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर यदि हम बात करें तो अब ये जो मॉडल है दोस्तों फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आता है। लुक वाइज तो भाई साहब बेहद तगड़ा लुक कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर का बनाया हुआ है। चलिए दोस्तों चलते हैं ऊपर की तरफ और भी ज़्यादा बात करेंगे फीचर्स की। तो सबसे पहले ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर भाई साहब ऊपर आते ही अब आपको जो है इस ट्रैक्टर की डीसी और पीसी लीवर देखने के लिए मिलते हैं ड्राइवर के राइट तरफ, जहाँ से आप भाई साहब इस ट्रैक्टर की लेफ्ट वगैरह को कंट्रोल करने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों इस ट्रैक्टर के मेन गियर लीवर की यदि हम बात करें तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो है चार मेन गियर और एक रिवर्स का गियर देखने के लिए मिल जाएगा। अब हालांकि स्वराज के हर एक मॉडल के अंदर आपको बारह फॉरवर्ड तीन रिवर्स यानी कि लो हाई मीडियम गियर का भी सपोर्ट मिलता है, जिससे आप ट्रैक्टर में पंद्रह गियर स्पीड वाला मॉडल्स भी ले सकते हैं, लेकिन ये जो है आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर बात करें ब्रेक वगैरह की तो ऑयल इमर्स मल्टीप्लेटेड ब्रेक आपको जो है इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो है इस ट्रैक्टर का लो और हाई का गियर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर पीडीयू वगैरह की यदि हम बात करें तो सेपरेट यानी कि इंडिपेंडेंट पीडीयू लीवर के साथ में आई पीडीयू मिल जाता है, जिससे आप पाँच सौ चालीस स्टैंडर्ड आरपीएम और रिवर्स पीडीयू के साथ में मल्टी स्पीड पीडीयू का भी मज़ा ले सकते हैं। साथ ही साथ ये ट्रैक्टर है दोस्तों फोर व्हील ड्राइव, तो यहाँ पर भाई साहब यदि आपको चलाना है इस ट्रैक्टर में फोर व्हील ड्राइव तो यहाँ पर फोर व्हील टू व्हील दोनों वेरिएंट ऑप्शन के साथ में जो है आप गियर चेंज करके टू व्हील और फोर व्हील का मज़ा ले सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों इस ट्रैक्टर में इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन की यदि हम बात करें तो इंजन के अंदर दो सौ किलोवाट का और पीडीयू के अंदर जो है तैंतीस दशमलव आठ किलोवाट का इंजन स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वाइज यदि हम बात करें तो टोटल आपको एनालॉग और डिजिटली टाइप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ही आपको इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिलता है। मतलब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी कंपनी ने पहले से अब इस ट्रैक्टर के अंदर चेंज कर दिया है। पिछले हिस्से में भी बात करेंगे इस ट्रैक्टर के अंदर जो पीडीयू के अंदर है वो भी इन्हेंसमेंट हुआ है और यहाँ पर फेंडर वगैरह के नीचे जो गैप है वो भी काफ़ी अच्छा है, जिससे पडलिंग जैसे कोई कामों को करते समय इस ट्रैक्टर के फेंडर वगैरह चोक नहीं होंगे। पिछले हिस्से में आ चुके हैं दोस्तों और बात करें इस ट्रैक्टर में पिछले हिस्से की तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो है सबसे पहले तो यदि हम बात करें तो easy to high tech lift का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर की लिफ्ट को आगे और पीछे दोनों जगह से कंट्रोल कर पाएंगे और ये कृषि के इम्प्लीमेंट चलाते टाइम काफ़ी अच्छा साबित होता है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में लिफ्ट वगैरह की बात करें तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो है अब 1700 नहीं बल्कि पूरे 2000 किलोग्राम की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाती है। और पी डी यू एच पी की बात करेंगे कितने एचपी का मिलेगा, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं इस ट्रैक्टर में जो टापलिंग वगैरह के पॉइंट हैं, तीन पॉइंट मिलते हैं जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिव लाइट की कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार, इस ट्रैक्टर में टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए सेपरेट टूल बॉक्स, दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिल जाती है। अब बात करें इस ट्रैक्टर में पीडीयू की तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो है लगभग लगभग की बात करें तो पैंतालीस दशमलव दो एच पी का मल्टी स्पीड पीडीयू आपको जो है इस ट्रैक्टर के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये थी कुछ बेहतर और शानदार जानकारी स्वराज सात सौ चवालीस five star top model four wheel drive की। ये वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को कर दें लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।